गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हिंदू एडिटोरियल वोकैबुलरी की। पहले एडिटोरियल का पहला वर्ड आप देख सकते हैं। एडिटोरियल से आप हेडिंग सर्च हेडिंग से आप एडिटोरियल सर्च कर लीजिएगा। पहला वर्ड है हमारा इंटरवेंशन। इंटरवेंशन का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह की कोई रुकावट पैदा करना, व्यवधान पैदा करना या फिर हस्तक्षेप करना, बीच बचाव करना, उसे बोला गया है इंटरवेंशन। कई बार रिपीट हो चुका है वर्ड। सिनोनिम्स है इंटरफेरेंस, इंटरसेशन, इंटरपोजिशन और इंट्रूजन। एंटोनिम्स है non interference, non intervention, challenge और एडवांटेज। एग्जाम्पल देख लीजिए, after a certain point medical intervention may be necessary. तो किसी रोगी के लिए ये बात कोई डॉक्टर बोल रहा है कि एक सर्टन पॉइंट के बाद जो चिकित्सा संबंधी जो हस्तक्षेप है वो करना अनिवार्य हो जाएगा। अगला हमारा शब्द है ग्रेटिफिकेशन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। ग्रेटिफिकेशन का मतलब होता है हम संतुष्ट हैं अपने आप से, संतुष्टि होना, सेटिस्फाइड होना, आनंद मिलना, खुशी मिलना किसी तरह की, उसे बोला गया है ग्रेटिफिकेशन। सिनोनिम्स है सेटिस्फेक्शन, प्लेजर, एंजॉयमेंट, डिलाइट और हैप्पीनेस। एंटोनिम्स है डिसअपॉइंटमेंट, अगोनी, डिससेटिस्फेक्शन और डिस्प्लेजर। एग्जाम्पल है dull repetitious work give no gratification. तो ये बात कही गई है कि बोरिंग सा जो बार बार काम किया जाता है, जो काम होता है वो किसी भी प्रकार की संतुष्टि या आनंद प्राप्त उसे नहीं होता है। अगला हमारा शब्द है वांटिंग। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। वांटिंग का मतलब होता है अपर्याप्त मात्रा में होना, कमी होना किसी चीज़ की, नाकाफी होना, उसे बोला गया है वांटिंग। सिनोनिम्स है लेकिंग, डेफिशिएंट, इनएडिक्वेट, इनसफिशिएंट और मिसिंग। एंटोनिम्स है सफिशिएंट, फैंटेस्टिक, अबंडेंट और एडिक्वेट। एग्जाम्पल है their security procedures were found wanting. तो किसी तरह के सिक्योरिटी जो प्रोसीजर थे उसमें कमियां, काफ़ी सारी अपर्याप्तताएं, काफ़ी सारी खामियां जो हैं वो पाई गई। अगला हमारा शब्द है अबंडेंट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। अबंडेंट का मतलब होता है किसी को छोड़कर चले जाना, परित्यक्त कर देना, त्यागना किसी को, उसे बोला गया है अबंडेंट। सिनोनिम्स हैं डिजर्टेड, फोरसेकन, लेफ्ट और रिजेक्टेड। एंटोनिम्स है इनहेबिटेड, रेस्क्यूड, रिकवर्ड और सेव्ड। एग्जाम्पल है ही अबंडेंट हिज फैमिली. तो किसी व्यक्ति की बात हो रही है कि उसने अपनी परिवार का जो है वो त्याग कर दिया, छोड़ के वो चला गया। अगला हमारा शब्द है ग्रीवेंस। ग्रीवेंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। ग्रीवेंस का मतलब होता है किसी भी तरह की शिकायत या किसी भी तरह का अपना दुख सुनाना या गिला बताना किसी को कि किसी के साथ किसी तरह का कोई गलत काम हुआ है, कोई अनफेयर चीज़ें हुई हैं, तो अपनी शिकायत, अपनी व्यथा बताना, that is called grievance. Synonyms है कंप्लेंट, ग्रज, ऑब्जेक्शन और बीफ। एंटोनिम्स है कॉम्प्लीमेंट, प्रेज, एक्नॉलेज और पीस। एग्जाम्पल है the main grievance of the drivers is the imposition of higher fees for driving licences. तो जो चालक है उनकी मेन शिकायत, मेन व्यथा, दुख, तकलीफ उनकी यही थी कि जो ड्राइविंग लाइसेंसेस है उनके लिए बहुत ज़्यादा फीस जो है वो वसूली जा रही थी।
बहुत ज़्यादा फीस ली जा रही थी। अगला हमारा शब्द है ऑर्फन। ऑर्फन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। ऑर्फन का मतलब होता है ऐसे बच्चे जिनके माता पिता नहीं होते हैं, जो अनाथ होते हैं, उन बच्चों को बोला जाता है ऑर्फन। ऑर्फन के सिनोनिम्स है ऑर्फन्ड, पेरेंटलेस, स्ट्रे और फादरलेस। एंटोनिम्स है अडॉप्टी, अडॉप्टेड और अडॉप्टिव। एग्जाम्पल है दे दे अडॉप्टेड द ऑर्फन। तो किसी दंपत्ति की बात की जा रही है कि उन्होंने आ, किसी अनाथ को जो है वो गोद ले लिया, अडॉप्ट किया है। अगला हमारा शब्द है कैज़म। यहाँ पे नाम की तरह वर्ड यूज हुआ है। कैज़म का मतलब होता है किसी बात को लेकर आपस में गहरा मतभेद होना, अनबन होना, असहमति होना, उसे बोला गया है कैज़म। या फिर गहरा जो छेद होगा या दरार होगा, खाई किसी तरह की, उसे भी बोला जाएगा कैज़म। सिनोनिम से अबिस, गल्फ, जॉर्ज, ब्रीच और गैप। एंटोनिम से क्लोजर, जंक्शन, क्लोजिंग और कंक्लूडिंग। एग्जाम्पल है the chasm that divides the worlds of university and industry. तो ये बात की जा रही है कि इस तरह का गहरा मतभेद जिसने विश्व को, पूरे विश्व को यूनिवर्सिटी और इंडस्ट्री में बांट दिया, डिवाइड कर दिया। अगला हमारा शब्द है रैम्पेंट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। रैम्पेंट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का अनियंत्रित तौर पर बढ़ना, फैलना, जिसे कंट्रोल कर पाना काफी मुश्किल हो, उसे बोला गया है रैम्पेंट। सिनोनिम्स है अनरिस्ट्रेन्ड, अनकंट्रोल्ड, वाइड स्प्रेड और अनचेक्ड। एंटोनिम्स है कंट्रोल्ड, रिस्ट्रेन्ड, लिमिटेड और माइनर। एग्जाम्पल है car theft is rampant in this town, कि इस कस्बे में, इस टाउन में जो कार की चोरी वो दिन प्रतिदिन अनियंत्रित तौर पर बढ़ती ही जा रही है। अगला हमारा शब्द है मैल प्रैक्टिस। मैल प्रैक्टिस यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है वर्ड। एक दो दिन पहले हमने किया था मैल फंक्शन वर्ड, अगर आपको याद हो। आज आज वर्ड है मैल प्रैक्टिस। तो जहां भी मैल लगा होगा आगे, मतलब गलत काम, कोई मैल फंक्शन का यूज हुआ था वहां पे मशीनरी खराबी की सेंस में, और आज हुआ है वर्ड का यूज मैल प्रैक्टिस। इसका मतलब होता है ऐसा कोई काम जो कि गैर कानूनी हो, अनुचित हो, अनाचार हो जिसमें, उसे बोला जाएगा मैल प्रैक्टिस। सिनोनिम्स है रॉन्ग डूइंग, मिसकंडक्ट, नेग्लिजेंस और मिसबिहेवियर। एंटोनिम्स है केयर, कॉशन, केयर, केयर, केयरलेस और डिजर्न। एग्जाम्पल आप देखते हैं, there were only one और two serious allegations of malpractice. तो ये बात की जा रही है कि इस तरह के जो गैर कानूनी अनुचित कोई काम था, इस तरह के दो तीन ही आरोप लगाए गए थे कि ये गलत काम है। अगला हमारा शब्द है स्ट्रिंजेंट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है ऐसे कोई कानून या नियम या ऐसे कोई कदम उठाना जो बहुत ज़्यादा कठोरता के साथ उठाया जाए, सख्ती के साथ उठाना, उसे बोला गया है स्ट्रिंजेंट। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं रिगरस, स्ट्रिक्ट, हार्श और सवियर। एंटोनिम्स है टॉलरेंट, फ्लेक्सिबल, लीनियंट और लैक्स। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he announced that there would be more stringent controls on the possession of weapons. तो कोई अधिकारी ये अनाउंसमेंट कर रहा है, उसने ये अनाउंस किया कि वेपन को, हथियारों के रखने पर काफ़ी सारे जो है कठोर कंट्रोल्स, नियंत्रण जो है वो अपनाए जाएंगे हथियारों के रखने पर।
ये दूसरा एडिटोरियल है, आप हेडिंग देख सकते हैं। दूसरे एडिटोरियल से पहला वर्ड है एनल्स। एनल्स यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। एनल्स का मतलब होता है पास्ट के बारे में जानना, हिस्ट्री, हिस्ट्री इतिहास या वर्षक्रमिक इतिहास, उसे बोला गया है एनल्स। सिनोनिम्स है क्रॉनिकल, आर्काइव्स, रिकॉर्ड और हिस्ट्री। एंटोनिम्स है प्रेजेंट, एक्चुअलिटी, सर्टेनिटी और फैक्ट। एग्जाम्पल है he has become a legend in the annals of military history. तो किसी व्यक्ति की बात की जा रही है कि मिलिट्री हिस्ट्री में वो एक मतलब उसने एक लेजेंड की तरह उसने इतिहास बना दिया है, लेजेंड बन गया है वो इतिहास में, मिलिट्री की हिस्ट्री में। अगला हमारा शब्द है यूफोरिया। यूफोरिया यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। यूफोरिया होता है बहुत ज्यादा प्रसन्नता होना, उल्लास की स्थिति में होना, खुशी होना, उसे बोला गया है यूफोरिया। सिनोनिम से हैप्पीनेस, ब्लिस, रैप्चर और डिलाइट। एंटोनिम्स है डिसअपियर, डिप्रेशन, अनहैप्पीनेस और एंग्विश। एग्जाम्पल देख लीजिए, there was euphoria after the election, की चुनाव के बाद बहुत ज्यादा खुशी का, प्रसन्नता का जो है वो माहौल था। अगला हमारा शब्द है वेल्ड, वेल्डेड। वेल्डेड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। वेल्डेड का मतलब होता है हथियार अपने पास रखकर, मतलब आक्रमण के लिए एकदम तैयार रहना, या हमारे पास किसी तरह की कोई शक्ति है, पावर है, अधिकार है, तो उसका प्रयोग करना, उसे बोला गया है वेल्डेड। वेल्डेड के सिनोनिम से exerted, handled, exercised, applied, operated और मैनेज्ड। एंटोनिम से अबंडन, अवॉइड, सीज और चेक। एग्जाम्पल आप देखते हैं, some of the man were wielded wielding knives. कुछ एक जो आदमी थे वो हथियारों को लेकर, चाकू से लेकर एकदम हमला करने के लिए तैयार थे। अगला हमारा शब्द है स्लेज हैमर। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। स्लेज हैमर का तो ये वैसे ये मतलब होता है जिससे पत्थर तोड़े जाते हैं, इस तरह का ये जो इंस्ट्रूमेंट है इसे बोला जाता है sledge hammer. Otherwise sledge hammer का यूज हुआ है कंट्रोल करने की सेंस में, किसी को निर्दयता के साथ पेश आना, पावर को दिखाने के लिए, उसे बोला गया है स्लेज हैमर। सिनोनिम्स है हैमर, स्लेज, मॉल, मलेट और ग्रेवल। एंटोनिम्स है क्लेम और बी डिफीटेड। नेक्स्ट हमारा वर्ड है कंटेंशन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। कंटेंशन का दो दो मतलब में, दो कंटेक्स्ट में आप मतलब समझ लीजिएगा। कंटेंशन का एक तो मतलब है कि मेरा क्या अभिप्राय है बोलने का, क्या दृष्टिकोण है मेरा किसी बात को कहने का, या फिर कंटेंशन का मतलब होता है, आज जो एडिटोरियल में इसका मतलब यूज हुआ है वो हुआ है किसी तरह की अनबन को लेकर, विवाद को लेकर, झगड़े को लेकर, असहमति को लेकर, उस कंटेक्स्ट में आज इसका यूज हुआ है एडिटोरियल में कंटेंशन का। सिनोनिम से आर्गुमेंट, कंपटीशन, डिबेट और कंट्रोवर्सी। एंटोनिम से अकॉर्ड, रेजोल्यूशन, सर्टेनिटी और क्लैरिफिकेशन। अगला हमारा शब्द है लॉक जैम। लॉक जैम यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है वर्ड। लॉक जैम का मतलब होता है कार्य का आगे ना बढ़ पाना, प्रगति ना हो, हो पाना, अड़चन आना, किसी तरह की रुकावट आना, कठिनाई आना, डेडलॉक, उसे बोला गया है लॉक जैम। सिनोनिम्स है डेडलॉक, स्टेलमेट, इम्पैस, स्टैंडस्टिल और बॉटलनेक। एंटोनिम्स है एडवांटेज, सॉल्यूशन, बून, एड और आंसर। एग्जांपल है a new initiative was needed to break the log jam. तो किसी तरह का कोई नया इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, किसी तरह में कहीं प्रगति नहीं हो पा रही है किसी तरह के काम में, तो कोई नया इनिशिएटिव जो है लेना होगा उस लॉक जैम को तोड़ने के लिए।
अगला हमारा शब्द है इग्नोमिनी। इग्नोमिनी लास्ट वर्ड है आज का। इग्नोमिनी का मतलब होता है किसी का अपमान करना, तिरस्कार करना, बदनामी करना, उसे बोला गया है इग्नोमिनी। इग्नोमिनी के सिनोनिम से शेम, डिसग्रेस, ह्यूमिलिएशन, इनफेमी और डिसरेप्यूट। एंटोनिम से ऑनर, डिग्निटी, प्राइड, ग्लोरी और फेम। एग्जाम्पल है they suffer the ignominy of being imprisoned. तो किन्हीं व्यक्तियों की बात की जा रही है कि उन्हें जेल में डाल दिया गया, इसलिए उन्हें तिरस्कार झेलना पड़ा, अपमान उन्हें बदनामी सहनी पड़ी। तो ये लास्ट वर्ड था आज की वोकैबुलरी से। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.